कि नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दीक स्वागत हैं आज के इस ओनलाइन क्लास के अंदर हम आर्बियसी सेलबस के अकॉर्णिंग दस्वी क्लास के विज्यान विश्वी का सेकंड चप्टर पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है मनव तंत्र यानि यूमन सिस्टम इस क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे पाचन तंत्र को पाचन तंत्र के बारे में पढ़ेंगे पिछली क्लास में भी हमने पाचन तंत्र के बारे में पढ़ा था उसमें हमने पढ़ा था कि पाचन तंत्र के दो मुख्यों भाग होते हैं जिसमें पहला बाग बड़ा था अहरनाल और दूसरा बाग बड़ा था साहेक ग्रंतिया अब इसके अंदर सबसे पहला हम समझेंगे कि पाचन तंत्र के अंदर कौन-कौन से किरिया होती है मानव के पाचन के अंदर किस प्रकार की किरिया होती है कौन-कौन से चरण है तो चलिए शुरू कर उसका नाम है अंतरग्रहन उसका क्या नाम है अंतरग्रहन यानी इंजेशन जो अंग्लिष मेडियम स्टुडेंट उनको भी यांचानी से समझ में आ जाएगा अंतर ग्रहन या इंजेशन पाचन यह परगरीया के इंदर जो पूरा प्रोसेज होता है पूरी प्रक्रिया होती है उसको हम चरनों में बाढ़ रहे हैं और उसमें दूसरा चरने डाइजेशन तीसरा चरने उसका नाम है अवसोशन यानि एबजब्शन चाता है स्वांगी करन एसी मिलेशन और पांच वा चरने बईशेपन पांच चरन क्या है बईशेपन जिन हम कहते हैं इजेशन बोजब्शन की पूरी प्रक्रिया के अंदर बोजब्शन की पूरी प्रक्रिया होती है उसके पांच चरन होते हैं और उसका जो पहला चरन है जिसका नाम है अंतरगरण या इनजेशन इस चरण के अंदर क्या करते हैं, आम बोजन को गरण करते हैं, आम बोजन को शरीर के अंदर पहुंचाते हैं, शरीर के अंदर डालते हैं तो इसमें जो परक्रिया हैं, इस परक्रिया के अंदर मुख्य रॉल होता है, मुख्य भूमी का होती है तो अंतरगरण के अंदर क्या कर किया जाता है बोजन को शरीर में प्रविस कराना बोजन को शरीर में प्रविस कराना प्रविस कराना सेकंड इस्टेप है पाच्छन डाइजेशन जैसे ही हमारे शरीर के अंदर बोजन प्रविस कर लिया जाता है प्रिएष करा दिया जाता है उसके बार में क्या होता है उस बोजन का पाछन होता है उस बोजन को मसं बड़े बड़े टुकड़ों से चोटे टुकड़ों के अंदर बदलते है या फिर अमारे जो पाचन जंत्रे हैं वो बदलने का काम करता है तो उसमें देखिए जो पाचन होता है पाचन सुरू हो जाता मुख गुवा कभ से ही मुख गुवा के अंदर यांत्रिक बल के द्वारा या फिर यांत्री क्रिया के द्वारा जो बोजन है वो दातों से छोटी टुकड़ों में बाहरतिया जाता है और उसमें देखिए जो पाचन की प्रक्रिया मुख से शुरू होती है और लगबग बड़ी आंथ तक चलती रहती है बड़ी आंथ में तो बहुत क हो जाती है फिर पाचन के अंदर क्या होता है पाचन के अंदर बोजन के बड़े अनुओं को छोटे अनुओं के अंदर तोड़ना या फिर बदलना बड़े अनुओं को किसके बोजन के छोटे अनुओं में बदलना छोटे अनुओं में बदलना अब देखिए बोजन के बड़े अनुओं है उनको छोटे अनुओं में हम क्यों बदलते हैं इसकी क्यों आप सकता पड़ती हमें कि हम बड़े अनुओं उसको डायरेक्ट क्यों उसका उप्योग नहीं कर सकते क्यों कि जो हमारी क्वशिकाएं हैं उन बोजन के अनुओं को ग जोट चोटे टुकुड़ों में बारटना पड़ता हैं मा फिर उसके बाद में हुआ थिसरा इसिए पर वह अफ्सोष्ण उन चोटे अणूऑं को अपने सार राचना के इंदर अपने अंदर ग्रहन करती हैं तो शरीर की कोशिकाओं के द्वारा शरीर की कोशिकाओं के द्वारा पच्छित भोजन को गरण करना अब देखिए पाचन के अंदर भोजन पच गया तो उसके वो उसे हम क्या कहते हैं पच्छित भोजन कहेंगे और ये पचित भोजन है उसको कौन करेगे कोशिकाएं गरण करेगी किस प्रक्रिया के अंदर अफसोशन के अंदर अब देखिए फिर उसके बाद में आता है स्वांगी करण या फिर ऐसी मिलेशन जैसे ही हमारे सरीर की कोशिकाओं को भोजन प्राप्त हो जाता है पचित भोजन प्राप्त हो जाता है उसके बाद में हमारे सरीर की कोशिकाओं होती है उस पचित भोजन को गरण की हुए भोजन को अपने द्वारा उर्जा में बदलती है तो भोजन के अणवों को उर्जा में बदलना यानि एक तरह से उसका यूटिलाइज करना उस बोजन का उप्योग करना तो इस तरह से भी लिख सकते हैं कि पचित बोजन का उप्योग करना पचित बोजन का उप्योग करना पचित भोजन का उपयोग किस परक्रिया के अंदर या फिर किस चरण के अंसरों के अंदर, उसके बाद में अब देखिए या सभागी करन के अंदर क्या बन गई उर्जा बन गई जो हमारे मुक्य श्रोते हैं नी थी वह हो चुकी ए अब उसके बाद में सबसे लास्ट इस पर जिसका नाम वैसेपन या फिर इजएशं के अंदर क्या होता हैं बहünden या इजेशन के अंदर जो भी अफसोशित भोजन है वो गरन कर लिया उसके उसके बार में क्या होता है तो उनको हमें क्या करना पढ़ता है उनको बईशेपन करना पड़ता उसको बाहर त्यागना पड़ता है तो अपचित भोजन या फिर अपचित पदार्थों को भोजन से अलग करने के बाद में उसको क्या करना शरीर से बाहर निकानना या फिर बाहर त्यागना बोजन के अपचित भाग को शरीर से त्यागना क्या करना शरीर से त्यागना क्या कलाता है बहिशेपन या फिर इजेशन क्या लाता है स्रीर से त्यागना बहिशेपन क्या लाता है अब देखिए मानम में पाचन की परक्रिया के पांच हरण होते हैं एक बार और पांच हरण होते हैं अंतरगरण, पाचन, अवसोसन, स्वांगीगरण और बहिशेपन अब देखिए जो अंतरगरण होता हैं वो मुख या मुख गुआ तक होता हैं पाचन होता हैं वो मुख गुआ से शुरू हो जाता दातों के दवारा यांत्रिक परक्रिया के दवारा हम उस बोजन को तोड़ते हैं और लगबग बड़ी आथ तक ये फरक्रिया चलती रहती है अफसोसन है वो छोटी आथ और बड़ी आथ के अंदर होता है बड़ी आथ के अंदर जल का अफसोसन होता है और छोटी आथ के अंदर बोजन का अफसोसन होता है स्वांगी करन की परक्रिया के अंदर क्या होता है कि जैसे बोजन हमारी कोशिकाओं तक पहुंच गया तो हमारी कोशिकाओं उसको उर्जा में बदलती है तो यह जो पांचवा स्टेप सरी छोता स्टेप है वह होता है हमारी कोशिकाओं के अंदर हमारे सरीर की कोशिकाओं के पाच्छन तंत्र के विविन भाग और उनको हम विस्तार से पढ़ेंगे तो आज हम सुरू करेंगे पाच्छन तंत्र के अंदर आर नाल का पहला भाग जिसका नाम है मुख और मुख गुगा मुख और मुख गुगा पहला बागे उसको हम शुरू करेंगे मुख एवं मुख गुगा अब देखिए यह च्छित्र बनाया हुआ है इसके अंदर यह मुख यानि कि आहर नाले वह कहां से शुरू होती है कोई भी पूछ ले कि आहर नाल का सबसे आगे वाला इस्सा या पिर आगे वाला भागे उसका क्या नाम है उसका नाम मुख या माउथ और यह तो आप सभी को बताने की तो इतनी असिकता नहीं है लेकिन फिर भी बता रहे हैं मुक एवं मुक गुआ, उसके बार में क्या होता है? जी दूसरा भाग है, उसका नाम पहला रहाला बाग मुक और दुसरा भाग है मुक गुआ मुक गुआ जैसे रहा है वह आगे जाके किस में ख़लता है एक गुफा नुवा सरचना में खुलता है जिसे हम कहते हैं मुक गुवा, बकल कैविटी, औरल कैविटी तो ये है मुक गुवा, अब देखिए ये क्या है, ये है नासा गुवा, नासल कैविटी और ये है बकल केविटी या फिर औरल केविटी मुख गुवा इसके अंदर क्या होता है इसके अंदर तीन मुख्य भाग होते हैं यानि हम क्या सकते हैं मुख्गुवा के तीन मुख्य भाग होते हैं बकल केविटी के कितने भाग है तीन भाग कौन कौन से पहला है जीप तालू और दांत जीप, तालू और दांत अब देखिए जीप, तालू और दांत इन तिनों का बोजन के पाचन के अंदर बोजन के पाचन की परक्रिया के अंदर मुक्य बोमिका होती है और उसमें भी जाधे तर चाथों की मुख्य बोमिकान हुती है करता तो सबसे पहले हम अधिगे जीब को सबसे पहले पढ़ेंगे हम जीब यह फिर जीब को क्या ग़ाता है टंग क्या गाजता है टंग अब कोई प्रस्ण पूख लें कि जीब किस प्रकार की सनचना है क्या है तो जीब एक मासल पेशिय सनचना होती है मासल पेशिय सनचना है अब देखिए यह जीब की स्ट्रक्चर है तो इसके अंदर क्या होगा यह जीब पीछे से जिस भाग से जुड़ी होती है तो वहाँ पे एक हड़ी पाई जाती है जिसका नाम है हायोड बॉन के नाम है हायोड बॉन यह नीचे से जबड़े से जो जीब जुड़ी होती है यानि की जबड़े और जीब की बीच में जो जुड़ा हुआ भाग है इनको कनेक्ट करने वाला भाग है उसका नाम है फ्रेनुलम लिंगवी उसका आप ध्यान रगना कि जैसे आप जीब खोलते हो तो उसके नीचे वाला भाग है उसे हम क्या करते हैं फ्रेनुलम लिंगवी कहते हैं क्या करते हैं फ्रेनुलम लिंगवी इंडी में लिखेंगे तो फ्रेनुलम लिंगवी इस प्रकार से आप लिख सकते हैं यह कौन सा भाग है यह वाला माली जीब यह जबड़े वाला भाग है नीचे वाल में जो Jeed बे उसके उपर क्या आद आई जाती है और पैफिला अजा आगों के अंदर test buds होती है स्वाद को लिकांए होती है जो स्वाद का पता लगाने में होती है अब हम पढ़ेंगे जीब के कारिया तो जीब के मुख्य कौन-कौन से कारिया है जीब का जो पहला कारिया है वो है गस्टेटो रिसेप्टर एज गस्टेटो रिसेप्टर यानि जो स्वाद है उसका पता लगाना स्वाद को गरन करना तो स्वाद का पता लगाने में जीब का रॉल होता है दुसरा कारिय वह यह है कि जो हमारी जी पर नेचुरल बरस के रुप में काम करती है या यानि एक तरह से दातों के बीच में कहीं पे भी बोजन के क्णड फसे होते हैं तो इसको बाहर निकालने का कारिय करती है तो ये दूसरा कारी है दातों के बीच भसे बोजन के कणुओं को बोजन के कणुओं को बाहर निकालना तीसरा जो जीब का कारी है वो है बोलने में साइक बोलने में साइक यदि जीब नहीं होती तो हम नहीं बोल बाते इसलिए बोलने के अंदर साइक बोलने के अंदर भी जीब का रॉल होता है छोथा कारी है çi यहाये ऑजन को निगलने में साहिक यह करती है मुझन को निगलने में साहएक ने निगलने में साइक ना है जो ख्याना तो बने और झूब Legislate में भी जीव कमक्य रोल रहता हैं यहाओ फिर बने को को लाहर के साथ में मिक्स करना है कि यह कारियों है जीव के इसके बाद जो सेकंड भागे मुख हुआ का उसका नाम है तालू इसका नाम क्या है तालू या फिर पैलेट तो सेकंड बाकों पड़ते हैं तालू या पैलेट तो मुख गुआ का दूसरा भागे जिसे हम कहते हैं तालू या फिर पैलेट अब देखें तालू या पैलेट क्या होता है जो हमारे मुख गुआ होती है तो मुख गुआ के उपरी छत होती है छत नुमा सरचना होती है उसे हम क्या कहते हैं तालू जैसे कि ये वाला ये वाली जो सरचना है उसे हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं तालू के भी यहां दो भाग होते हैं तालू के भी दो भाग होते हैं आगे वाला भाग कठोर होता है पीछे वाला भाग कॉमल होता है आगे वाला भाग कठोर होता है जिसे हम कहते हैं कठोर तालू पीछे वाला तालू है उ इसमें क्या बाई जाती है अड़ी और इसके अंदर पाई जाती है कार्टिलेज क्या बाई जाता है कार्टिलेज या फिर जिसे हम कहते हैं उपास्ती तो उपास्ती के कारण ये कामल है और ये अस्ती के कारण ये कठोर है तो तालू के दो भागते हैं कठोर और कॉमल तो दे नाम है यूवियूला तो यह नाम भी आपको द्यान रखना है कि तालू के आगे वाली सरचना है जिसका क्या नाम है अग्रीम सरचना तालू की अग्रीम सरचना क्या क्या लाती है यूवियूला क्या लाती है तो इसका आपको द्यान रखना है आज के लिए बस इतना ही अब हम अगली क्लास में यहां से आगे से कंटीनू करेंगे तब तक आप मेरे पिछली वीडियो नहीं देखा हैं तो वह भी देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी करतेजिए और बैल आगन को भी प्रेस कीजिए ताकि अगले बार जैसे ही वीडियो अफ्लूड हो जाए यूट्यूब के ऊपर तो आपको नोटिफिकरिशन मिल जाए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद